अध्याय नौ, सरल रेखा और कोण, STRAIGHT LINE AND ANGLE। हमारे इर्द गिर्द बहुत सी आकृतियाँ छिपी हुई हैं। दिखाए गए चित्र में दरवाजे के पल्ले, खिड़की की चौखट, किताब की ऊपरी सतह, छत आदि सभी आयताकार हैं। कुछ और चीज़ों की सतहें त्रिभुजाकार, पंचभुजाकार व अन्य आकार की भी होती हैं। आयताकार आकृतियों की सम्मुख भुजाएँ बराबर व सभी कोण 90 अंश के होते हैं। बाकी आकृतियों में भी कुछ रेखाखंड व उनके बीच के कोण आपस में बराबर हो सकते हैं। चित्र में खिड़की के ग्रिल को देखें। इस ग्रिल के डिजाइन का चित्र बहुत से रेखाखंड दिखाता है। इसमें कई रेखाखंड एक दूसरे को प्रतिच्छेद भी कर रहे हैं। इस ग्रिल में व घर में लगे अन्य ग्रिड नुमा ग्रिल में कई प्रतिच्छेद के बिंदु मिलते हैं। क्या ऐसे प्रतिच्छेदी बिंदुओं पर बनने वाले कोणों में आपस में कोई संबंध होता है? इस अध्याय में हम प्रतिच्छेदी बिंदुओं पर बने कोणों का अध्ययन करेंगे। रेखाखंड और अंत बिंदु, line segment and end points. अपनी कॉपी पर एक रेखा खींचिए। इसे व्यक्त करने के लिए किन संकेतों का उपयोग होता है? अब एक किरण खींचिए। इसके लिए कौन से संकेत लेते हैं? क्या रेखा में कोई अंत बिंदु है और किरण में? आपस में चर्चा करें। दिए गए चित्र को ध्यान से देखें। इसमें कितने अंत बिंदु हैं? यह चित्र न तो रेखा को निरूपित करता है और न ही किरण को। यह एक रेखाखंड है। यह एक रेखा पर भी चिन्हित किया जा सकता है। एक रेखा पर कितने रेखाखंड हो सकते हैं? आपस में चर्चा कीजिए। रेखाखंड पहचानें। इस रेखा में कितने बिंदु अंकित हैं? इसमें कौन-कौन से रेखाखंड हैं व कितने रेखाखंड हैं? दिखाए गए रेखाओं में कितने बिंदु अंकित हैं, कौन-कौन से रेखाखंड हैं व कितने रेखाखंड हैं? इन्हें पहचान कर दिखाई गई तालिका को पूरा कीजिए। यहाँ PQ अथवा QP एक ही रेखाखंड के दो नाम हैं। यदि किसी रेखा पर दो ही बिंदु अंकित हों तो कितने रेखाखंड होंगे? इस तालिका के आधार पर बिंदु की संख्या और रेखाखंड की संख्या में क्या कोई संबंध दिखता है? इसी प्रकार यदि किसी रेखा पर आठ बिंदु अंकित हों तो रेखाखंड की संख्या बराबर एक धन दो धन तीन धन चार धन पाँच धन छः धन सात होगी। यदि किसी रेखा पर n बिंदु अंकित हों तो रेखाखंड की संख्या बराबर एक धन दो धन तीन धन चार धन पाँच धन इसी प्रकार धन एन माइनस वन होगी। क्या आप इससे सहमत हैं? आपस में चर्चा करें।
संरेख बिंदु कोलिनियर पॉइंट्स। पूर्व की तालिका में बिंदु P, Q, R, S आदि एक ही रेखा पर हैं। ये संरेख बिंदु हैं, अर्थात ऐसे सभी बिंदु जो एक ही रेखा पर स्थित हों संरेख बिंदु कोलिनियर पॉइंट्स होंगे। यहाँ बिंदु A, B व C समरेख हैं। क्या दिखाए गए चित्र में बिंदु A, B, C और D समरेख हैं? क्या हम यह भी कह सकते हैं कि बिंदु B, C और D समरेख नहीं है? और क्या बिंदु C व D भी समरेख नहीं है? क्या हम एक ऐसी रेखा खींच सकते हैं जिस पर C भी हो और D भी? हाँ, उस रेखा पर CD रेखाखंड है। स्पष्टतः कोई भी दो बिंदु हो, किसी न किसी एक रेखा पर तो वे अवश्य होंगे और उस रेखा पर वे संरेख होंगे। अर्थात बिंदु संरेख है या नहीं, यह प्रश्न कम से कम तीन बिंदु होने पर ही सार्थक होता है। तभी यह पूछा जा सकता है कि दिए गए बिंदु संरेख हैं या नहीं। सोचें एवं चर्चा करें, क्या तीन संरेख बिंदुओं से त्रिभुज बन सकता है? रेखा और कोण, लाइन एंड एंगल। चित्र में बिंदु C पर कोण DCA 90 अंश से अधिक है, अतः अधिक कोण है। हम कई अन्य प्रकार के कोण जानते हैं, जैसे न्यून कोण एक्यूट एंगल, समकोण राइट एंगल, अधिक कोण ऑब्ट्यूस एंगल, सरल या ऋजु कोण स्ट्रेट एंगल या प्रतिवर्ती या वृहत कोण रिफ्लेक्स एंगल। करके देखें। इनमें से प्रत्येक कोण का चित्र बनाइए व कोणों के नाम लिखिए। आसन्न कोण, पूरक कोण तथा संपूरक कोण। यहाँ हम देखेंगे कि आसन्न कोण, पूरक कोण और संपूरक कोण की श्रेणी में कौन से कोण के जोड़े आते हैं। आसन्न कोण एडजेसेंट एंगल्स। दिए गए चित्र पहले व दूसरे को देखें। चित्र पहले व दूसरे में दो कोण एक व दो हैं, जिनमें शीर्ष O और एक भुजा OC उभयनिष्ठ यानी कि कॉमन व मध्य में है। अतः चित्र में कोण एक व दो आसन्न कोण है। अब चित्र पहले, दूसरे व तीसरे को देखिए। पहले चित्र में कोण तीन व चार के लिए शीर्ष समान है, लेकिन कोई एक भुजा दोनों में उभयनिष्ठ यानी कि कॉमन नहीं है। चित्र दो में कोण तीन और चार के लिए शीर्ष अलग-अलग हैं, अर्थात कोण तीन के लिए O व कोण चार के लिए A है।
चित्र तीन में कोण तीन, कोण चार में एक भुजा OA उभयनिष्ठ है, किंतु कोण चार का ही एक भाग कोण तीन है। इसलिए चित्र के सभी भागों में कोण तीन व चार आसन्न कोण नहीं है। अर्थात जब दो कोण एक ही शीर्ष पर हों व उनकी कोई भुजा दोनों में ही उभयनिष्ठ यानी कि कॉमन हो तथा एक कोण दूसरे में समाहित न हो, तब कोणों के ऐसे जोड़ों को आसन्न कोण कहेंगे। करके देखें। पहला, दो ऐसे कोण बनाएँ जो आसन्न कोण न हो। दूसरा, चित्र देखकर बताइए कि निम्नलिखित कोण आसन्न है या नहीं। पहला, कोण AOB और कोण BOC। दूसरा, कोण BOC और कोण DOE। तीसरा, कोण EOD और कोण DOC। सोचें एवं चर्चा करें। दो कोण कब आसन्न कोण होंगे? पहला, जब दोनों अधिक कोण हो। दूसरा, दोनों न्यून कोण हो। या तीसरा, एक अधिक कोण व एक न्यून कोण हो। पूरक कोण। चलिए अब हम पूरक कोण के कुछ उदाहरण देखते हैं। पहला उदाहरण देखिए, यहाँ पर दो समान माप के कोण दिखाई दे रहे हैं, जिसमें प्रत्येक का माप कितना है? 45 अंश। तो ये दोनों कोणों का जोड़ कितना होगा? 90 अंश। इसलिए ये दोनों कोण भी एक दूसरे के पूरक कोण हैं। चलिए दूसरे उदाहरण की बात करते हैं। दूसरे उदाहरण में हमें यहाँ पर दो कोण दिखाई दे रहे हैं। पहला कोण है 30 अंश का और दूसरा है 60 अंश का। तो इनका योग भी कितना होगा? 90 अंश। इसलिए ये कोण भी आपस में पूरक कोण है। तीसरे उदाहरण की तरफ चलते हैं। इसमें देखिए, इस, इन दोनों कोणों की जो परिस्थिति है वो पहले के दो कोणों से अलग है, क्योंकि पहले के पूर्व उदाहरणों में हमने देखा कि जो दोनों कोण थे उनके मध्य एक भुजा जो थी वो उभयनिष्ठ थी, यानी वे दोनों उदाहरणों में जो कोण थे वे आसन्न कोण थे। यहाँ हमें जो दो कोण दिखाई दे रहे हैं वे आसन्न नहीं हैं, परंतु उन दोनों कोणों का योग एक है 30 अंश और एक है 60 अंश, तो इनका जोड़ कितना हुआ? फिर से 90 अंश। तो ये कोण भी एक दूसरे के पूरक हैं। इसका मतलब ये हुआ कि यह आवश्यक नहीं कि हर पूरक कोण जो होते हैं, जो पूरक कोणों के जोड़े होते हैं, वे आसन्न हों। चलिए बात करते हैं चौथे उदाहरण की। चौथे उदाहरण में भी हमें एक अलग तरह की परिस्थिति दिखाई दे रही है, जिसमें दो कोण हैं, 30 अंश और 60 अंश, और दोनों का जोड़ कितना है? 90 अंश। तो ये दोनों कोण भी एक दूसरे के क्या हैं? पूरक कोण हैं।
संपूरक कोण। आइए बच्चों, हम संपूरक कोण के कुछ उदाहरण देखते हैं। पहला उदाहरण लेते हैं। यहाँ हमें दो समान माप के कोण दिखाई दे रहे हैं। प्रत्येक का माप कितना है? बिल्कुल सही, नब्बे अंश। दोनों कोणों का मान नब्बे अंश है तो इनका योग कितना होगा? 180 अंश। इसलिए ये दोनों कोण आपस में संपूरक कोण हैं। चलिए दूसरे उदाहरण की बात करते हैं। यहाँ पर भी हमें दो कोण दिखाई दे रहे हैं। एक का माप है 30 अंश और दूसरे का 150 अंश। तो इनका जोड़ भी हुआ 180 अंश। इसलिए ये दोनों कोण भी आपस में संपूरक कोण हैं। इसका मतलब प्रत्येक रेखीय युग्म संपूरक कोण होते हैं। तीसरे उदाहरण की तरफ़ चलें। तीसरे उदाहरण में जो परिस्थिति हमें दिखाई दे रही है, वो पूर्व के दो उदाहरणों से थोड़ी अलग है। पूर्व के दोनों उदाहरणों में हमने देखा कि जो संपूरक कोण के जोड़े थे, उनके मध्य एक उभयनिष्ठ रेखा दिखाई दे रही थी, इसलिए वे आसन्न कोण भी थे। यहाँ पर जो कोण हम देख रहे हैं, ये दोनों कोण आसन्न कोण नहीं है, परंतु इन दोनों का जो जोड़ होगा वह होगा 180 अंश, क्योंकि प्रत्येक कोण 90 अंश के हैं, इसलिए ये दो कोण भी आपस में संपूरक कोण हैं। चौथे उदाहरण को देखते हैं। चौथे उदाहरण में भी एक कोण है 30 अंश का और एक है 150 का, तो दोनों का जोड़ कितना हुआ? 180 अंश। इसलिए ये दोनों कोण भी एक दूसरे के संपूरक कोण हैं।
सोचें एवं चर्चा करें। पहला, क्या दो समकोण एक दूसरे के पूरक हो सकते हैं? दूसरा, क्या प्रत्येक रेखीय युग्म संपूरक कोण होगा? करके देखें। पहला, इनमें से कौन से कोण पूरक अथवा संपूरक हैं? कौन से आसन्न व रेखीय युग्म कोण हैं? दूसरा, इन चित्र में निम्न कोण कौन से युग्म बना रहे हैं? पहला कोण एक व कोण दो, दूसरा कोण पाँच व कोण छः, तीसरा कोण छः व कोण तीन, चौथा कोण पाँच व कोण दो, पांचवा कोण तीन व कोण चार।